कि बहुत जल्द आप फलवंत होने जा रहे हैं, बहुत जल्द आप आशीषित होने जा रहे हैं, आप आगे बढ़ने जा रहे हैं।
प्रभु इनके दुखों को दूर करें, इनके पारिवारिक समस्याओं को दूर करें, इनके बच्चों के लाइफ के प्रॉब्लम्स और उनके जीवन के गलत बातों को दूर करें।
हम आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। यदि आप प्रार्थना करवाना चाहते हैं तो prayer सेंटर में कॉल करें, हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज subah ki prathna में, और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि प्रभु यीशु मसीह आपको फलवंत करेंगे, प्रभु यीशु मसीह आपको आगे बढ़ाएंगे, फलवंत करेंगे। क्यों मैं ये सब कह रहा हूं? क्योंकि यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका 15 अध्याय 5 पद कुछ इस प्रकार से कहता है,
मैं दाखलता हूँ, तुम डालियाँ हो। जो मुझ में बना रहता है और मैं उसमें, वह बहुत सा फल फलता है, क्योंकि मुझसे अलग होकर तुम कुछ नहीं कर सकते। आमीन।
दोस्तों यहां पर परमेश्वर का वचन कहता है कि मैं दाखलता हूं और तुम डालियां हो। दूसरे शब्दों में यदि आपको समझाने के लिए मैं कहूं तो प्रभु यीशु मसीह कह रहे हैं, मैं पेड़ का तना हूं और तुम पेड़ की ब्रांचेज हो, तुम उसकी टहनियां हो। मेन तना मैं हूं और तुम उस पे उससे निकली हुई ब्रांचेज हो। और तब प्रभु यीशु मसीह कहते हैं कि जो मुझ में बना रहता है वह बहुत फल फलता है। जो मुझ में बना रहता है मीन्स जो टहनी उस पेड़ से लगी हुई रहती है वो बहुत फल फलती है, और जो उससे अलग हो जाती है वो फलवंत नहीं होती, वो टूटकर गिर जाती है। तब प्रभु का वचन कहता है कि तुम मुझसे अलग होकर कुछ भी नहीं कर सकते। प्रभु यीशु मसीह एक दाखलता के एग्जाम्पल के द्वारा, उदाहरण के द्वारा आपको और मुझे समझाना चाह रहे हैं कि हमें उस पर चिपके रहना है, हमें प्रभु यीशु मसीह में बने रहना है। जिस प्रकार से आप देखते हैं, यदि कोई पेड़ और उसका, उसकी ब्रांचेज यदि पेड़ से अलग कर दी जाएं, ब्रांचेज टहनियां यदि पेड़ से अलग हो जाएं तो वो गिर जाती हैं, सूख जाती हैं, सड़ जाती हैं, नष्ट हो जाती हैं। परंतु जो टहनी पेड़ में लगी हुई रहती है, जो टूटती नहीं है, जो अलग नहीं होती, जो लगी रहती है, वो अपने समय पर फलवंत होती है। उसके पत्ते हरे भरे होते हैं, उस पर फूल लगते हैं, उस पर फल लगते हैं, वो बढ़ती रहती है। कौन? जो उस तने पर चिपकी रहती है, जुड़ी रहती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जो टहनी गिर जाती है, टूट जाती है, अलग हो जाती है, वो धीरे-धीरे सूखने लगती है, सड़ने लगती है और मिट्टी में मिल जाती है, समाप्त हो जाती है।
इसी प्रकार प्रभु यीशु मसीह कह रहे हैं कि यदि तुम मुझमें बने रहे, यदि तुम मुझमें बने रहे, मींस मेरी आज्ञाओं पर चलते रहे, मेरी बातों पर चलते रहे, तो तुम अपने जीवन में आगे भी बढ़ोगे, तुम फलवंत भी होगे। परंतु यदि तुम मुझसे अलग हो गए, यदि तुमने मेरी आज्ञाओं पर चलना छोड़ दिया, यदि तुमने मुझ पर भरोसा रखना छोड़ दिया, तो क्या होगा? तुम धीरे-धीरे नष्ट हो जाओगे, सूख जाओगे, समाप्त हो जाओगे, सड़ जाओगे, गल जाओगे, मिट्टी में मिल जाओगे। तो परमेश्वर का वचन आपको और मुझे हमें उत्साहित करता है कि हम उसमें बने रहें, ताकि हम फलवंत हों, ताकि हम उस अनंत जीवन को प्राप्त कर सकें। ऐसा नहीं कि हम उससे अलग हो गए, हमने उसके पीछे चलना छोड़ दिया, उसकी आज्ञाओं को मानना छोड़ दिया, तो क्या होगा? तो हम उस अनंत जीवन से भी रहित हो जाएँगे, उस अनंत जीवन को प्राप्त नहीं कर पाएँगे, उन आशीषों को प्राप्त नहीं कर पाएँगे, हम फलवंत नहीं हो पाएँगे, आगे नहीं बढ़ पाएँगे। हमें क्या चाहिए, आपको क्या चाहिए कि आप और मैं, हम सब विश्वासी लोग हमेशा प्रभु यीशु मसीह में बने रहें, उस पर चिपके रहें, उसकी आज्ञाओं के अनुसार जीवन व्यतीत करते रहें, उस पर भरोसा रखें, क्योंकि तब क्या होगा? तब हम फलवंत होंगे, हम पर फूल लगेंगे, हमारे पत्ते हरे भरे होंगे, हम हष्ट-पुष्ट होंगे और हम पर फल लगेंगे, हम सफल होते चले जाएँगे, आगे बढ़ते चले जाएँगे और वो अनंत जीवन की आशीष को भी हम प्राप्त कर पाएँगे। तो आज सुबह में परमेश्वर का वचन आपको और मुझे, हम सबको उत्साहित करता है कि हम परमेश्वर में बने रहें, क्योंकि जब आप उसमें बने रहते हैं तो आप फलवंत होते हैं। और मैं विश्वास करता हूं कि आप जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, आप सब प्रभु में बने हुए हैं, तभी तो आप इस वचन को सुन रहे हैं। आप प्रभु में बने हुए हैं और जब आप प्रभु में बने हुए हैं तो आप ये समझ लीजिए कि बहुत जल्द आप फलवंत होने जा रहे हैं, बहुत जल्द आप आशीषित होने जा रहे हैं, आप आगे बढ़ने जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि आप प्रभु में बने हुए हैं, क्योंकि आप प्रभु से चिपके हुए हैं, उससे लिपटे हुए हैं, उसकी आज्ञाओं के अनुसार जीवन को व्यतीत कर रहे हैं, इसलिए वो आपको आशीषित करेगा। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन।
परमेश्वर के वचनों पर मनन करने से आप प्रभावशाली होंगे और आपके काम सफल होंगे। इसलिए इन परमेश्वर के वचनों को अपने घर पर लगा लें और दिन रात इन पर मनन करें, तो परमेश्वर आपको आशीषित करेंगे, इन वचनों को आपके जीवन में पूरा करेंगे। यदि आप इन वचनों को फ्रेम में चाहते हैं तो इस नंबर पर कांटेक्ट करें eight zero seven seven zero zero seven six nine five. धन्यवाद।
हालेलुया। परमेश्वर का धन्यवाद हो, परमेश्वर की महिमा हो। मैंने मैं सुरेंद्र पाल होशियारपुर से बोल रहा हूँ, पंजाब से। मैंने अपनी बेटी के बेटे के लिए जो तीन महीने का है, हॉस्पिटल में एडमिट था एक महीना, उसके लिए मैंने प्रार्थना करवाई थी पी के ब्रदर और अमृता सिस्टर से। अब वो ठीक है। परमेश्वर की दया से उनकी टीम ने हमारे लिए प्रार्थना की। परमेश्वर इनकी टीम को और पी के ब्रदर और अमृता मिस को मिस, सिस्टर को बड़ी आशीष दे। परमेश्वर कलीसिया के सभी जनों को परमेश्वर बड़ी आशीष दे। सबके ऊपर बड़ा अनुग्रह हो। यीशु मसीह के साथ आमीन।
सो हम प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करते हैं इस सुंदर सी सुबह के लिए। मैं आशा करती हूँ कि आप सबने प्रभु के वचन को बहुत ही ध्यान से सुना और उससे आशीष पाई है और आज के दिन में आप समझ गए हैं कि आपको क्या करना है। आइए सो हम मिलकर हम प्रार्थना करें। धन्यवाद करते हैं सामर्थी दयालु हमारे पवित्र पिता, आप कितने अच्छे और भले हैं प्रभु, हम आपका धन्यवाद देते हैं। धन्यवाद करते हैं पिता पुत्र पवित्र आत्मा, क्योंकि आप योग्य हैं, आप योग्य हैं धन्यवाद, आदर और सम्मान के, प्रतिष्ठा के। और प्रभु यीशु हम आपके नाम को सराहते हैं पिता, उस नाम की तारीफ करते हैं। तारीफ हो पिता तेरे बहुत ही मनोहर नाम की मेरे पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ कि आज जितने भी भाई बहन बच्चे नौजवान बुजुर्ग लोग हमारे साथ में इस प्रार्थना में शामिल हैं प्रभु, आज की सुबह में उन्हें आशीष दे, उन्हें सामर्थ्य दे, अच्छा स्वास्थ्य दे, ज्ञान बुद्धि समझ दे, अपना शांति और आनंद उनके जीवनों में दे प्रभु। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता, विशेष रूप से प्रभु हर एक उस जन के लिए प्रभु जो आज पहली बार इस प्रार्थना को सुन रहे खुदावंद, आज जो कुछ भी उनकी समस्या है खुदा, उस समस्या का समाधान करना, उनके प्रार्थना का उत्तर सुनना मेरे प्रभु। मैं दुआ करती हूँ प्रभु हर एक के आज प्रार्थना का उत्तर आप दीजिए। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु आज के दिन के लिए प्रभु, हम आपकी योजनाओं को अपने जीवन के लिए चाहते हैं प्रभु, तेरी इच्छा तेरी योजना के अनुसार जैसे कि आपका प्लान हम सब के लिए है खुदा, उन प्लान को आप हमारे जीवन में फुलफिल करें परमेश्वर। पवित्र आत्मा आप हमें गाइड करें, सपोर्ट करें और परमेश्वर तेरा फेवर प्रभु पूरे दिन भर में हम सब अपने जीवन के हर एक क्षेत्रों में देखने पाए पिता। विशेष रूप से धन्यवाद देते हैं आज के आत्मिक भोजन के लिए, इस, प्रभु हमारे स्पिरिचुअल फूड के लिए परमेश्वर हम बहुत ही ज्यादा धन्यवादी हैं परमेश्वर। मैं दुआ करती हूँ पिता, जिस प्रकार प्रभु तो हमें शारीरिक भोजन देता है प्रभु, हमें हस्त पुष्ट करता है प्रभु, उसी प्रकार तूने हमें हमारा आत्मिक भोजन दिया है प्रभु, ताकि हमारी आत्मा भी हस्त और पुष्ट होने पाए खुदावंद। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता, जितने लोगों ने खुदावंद इस आत्मिक मन्ने को खाया है परमेश्वर प्रभु, वो और गहराई में पिता उतरते जाएं और तुझ में बढ़ते और फलवंत होते जाएं। थैंक यू लॉर्ड फादर, क्योंकि आज का वचन इस बात को बताता है परमेश्वर कि आपने कहा है कि मैं दाखलता हूं और तुम डालियां हो, यदि तुम मुझ में बने हो तो बहुत सारा फल लेके आओगे। यस माय लॉर्ड जीसस, मैं प्रार्थना करती हूँ पिता कि आप दाखलता हैं और हम डालियां हैं परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ पिता कि हम सब वो लोग हैं पिता जो टहनियां तुझ तने से लिपटी है परमेश्वर, जो तुझ में बने हैं पिता परमेश्वर, इसीलिए प्रभु तूने वो आशीषें, वो बरकतें, वो चंगाई, वो छुटकारा, वो उपाय, वो इंतजाम, वो बदलाव, वो बड़ा चेंजेस, वो बड़ी अपॉर्चुनिटी, वो बड़े दरवाजे तूने खोल दिए हैं खुदावंद। तूने आशीषों को हमसे जोड़ दिया है परमेश्वर, क्योंकि पिता तुझ में रहकर ही हम फलवंत होने पाते हैं। प्रभु आज हर एक के फलवंत होने के लिए हम प्रार्थना करते हैं, हर एक के लाइफ को फ्रूटफुल होने के लिए हम प्रार्थना करते हैं खुदावंद। ये तुझ में बने रहने से प्रभु फ्रूटफुल होने पाए पिता, तुझ में कैसे ये बने रहे प्रभु, आपका आत्मा इन्हें ये सिखाने पाए पिता। हर कंडीशन में प्रभु तेरे लोग तुझ में बने रहे, विरोध, कलेश, बीमारी, कर्जे और हर प्रकार की प्रॉब्लम में भी पिता हर एक जन प्रभु तुझ में बना हो पिता। यदि पिता वो अभी भी आपसे दूर है परमेश्वर, तो प्रार्थना है कि आपके करीब आने में इन भाई बहनों की सहायता करें प्रभु, इनके दुखों को दूर करें, इनके पारिवारिक समस्याओं को दूर करें, इनके बच्चों के लाइफ के प्रॉब्लम्स और उनके जीवन के गलत बातों को दूर करें प्रभु, इनके पर्सनल लाइफ के प्रभु जी आप प्रॉब्लम्स को दूर करें, इनके बिजनेस, इनके जॉब, इनके अन्य क्षेत्रों से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को आप दूर करें खुदावंद, क्योंकि पिता जब ये आप में बने हैं तो प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी आपकी ओर से है खुदावंद। मैं प्रार्थना करती हूँ पिता विशेष रूप से प्रभु जितने भा-, भाई बहन स्टडी कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं प्रभु जी, अ, अच्छे रोजगार के लिए प्रभु, कुछ अच्छा करने के लिए, कुछ बहुत ही अच्छा अपने लाइफ में करने के लिए, बहुत कुछ प्रभु माइंड में प्लान्स है प्रभु, मैं दुआ करती हूँ पिता जब ये तुझ में बने हो तो इस जिस काम पर हाथ लगाएं, जो सोचे प्रभु ये करने पाए परमेश्वर पिता, ऐसी सामर्थ्य से अपने लोगों को भरे खुदा। मैं प्रार्थना करती हूँ पिता जो आज भी अपने जीवन में फेलियर को हर जीवन के हर एक क्षेत्र में देख रहे हैं पिता, वो असफलताओं को अपने जीवन में देख रहे खुदा, ये तुझ में बने हैं तो ये श-, सफल होने पाए पिता। ऐसा चेंजेस आप इनकी लाइफ में लाए प्रभु, इनके स्वभाव में, इनके व्यवहार में प्रभु चुड़-, चिड़चिड़ापन प्रभु, हर एक गुस्सा, हर एक घमंड, ईर्ष्या, जलन की भावना, ये सब कुछ इनके व्यवहार से बदलने पाए और तेरा व्यवहार प्रभु इनमें आने पाए, क्योंकि प्रभु ये तुझसे कनेक्ट हैं और तेरे अनुसार फ्रूटफुल होने पाए पिता। धन्यवाद करते जितने लोग बीमार हैं पिता, आपसे दुआ है परमेश्वर, कैंसर, ट्यूमर, अल्सर, हर प्रकार के स्किन एलर्जीज, हर प्रकार के प्रभु किडनी से रिलेटेड प्रॉब्लम, स्टमक से रिलेटेड बीमारी, हार्ट से रिलेटेड बीमारी, हर प्रकार की बीमारी इनके शरीर को छोड़कर चली जाए यीशु के नाम से। प्रभु तूने वचन में कहा है कि मैं तेरे रोगों को दूर करूंगा। यीशु नासरी के नाम से इनके रोग दूर हो जाएं, इनकी बीमारियां दूर हो जाएं, ये चंगे हो जाएं, इस सुबह में सामर्थ्य पाएं, इनके घुटनों में बल दे परमेश्वर, इनकी हड्डियों में बल दे प्रभु यीशु। मेरे पिता जो बिस्तरों में कई लंबे समय से पड़े हैं खुदा, बहुत ज्यादा घाव शरीर में बन चुके हैं खुदावंद, तेरी चंगाई का सामर्थ्य बहने लगे खुदावंद, वो घाव चंगे हो जाएं, वो हड्डियां मजबूत हो जाएं, वो मांसपेशियां स्ट्रांग हो जाएं खुदावंद, इनकी कमजोरियां चली जाएं, अंदरूनी अंग जो वीक पड़ गए यीशु के नाम से वो चंगे हो जाएं खुदावंद। मैं प्रार्थना करती हूँ जो देख और सुन और बोल नहीं सकते खुदावंद यीशु के नाम से इसी समय देखें, इसी समय बोलें, इसी समय सुने परमेश्वर खुदा, क्योंकि तूने इनके आंख, कान, और प्रभु इनकी हर प्रकार की प्रॉब्लम को दूर करते हुए प्रभु इन्हें चंगा किया है। खुदा धन्यवाद, धन्यवाद करते परमेश्वर। प्रभु मैं विशेष रूप से प्रार्थना करती हूँ प्रभु, बहुत ज्यादा जो डिप्रेशन में जो लोग हैं, डीप डिप्रेशन में, जिन्होंने अपने आप को कमरे के अंदर बंद कर लिया पिता, प्रभु दिन प्रतिदिन उस बीमारी में, स्ट्रैप में वो फंसते चले जा रहे हैं। प्रार्थना है कि उन्हें बाहर निकालें, दुआ है कि उन्हें चंगा करे परमेश्वर। धन्यवाद पिता। एक एक छोटा बच्चा, नौजवान, बुजुर्ग पिता, इस समय पिता आपकी प्रार्थना को सुनकर यीशु तेरे नाम से चंगे हो गए। उन्होंने अपनी बीमारियों से आजादी पाई, अपने कमजोरी से आजादी पाई और इस समय प्रभु हर एक जन चंगा हो गया। धन्यवाद यीशु। आज के दिन में अच्छा स्वास्थ्य अपने लोगों को दे, खौफ खतरों से, एक्सीडेंट से, दुर्घटनाओं से, हर प्रकार के फ्रॉड से, हर प्रकार के गलत लोगों से प्रभु, दुष्ट की बुरी चालों से परमेश्वर आज के दिन में सेफ एंड प्रोटेक्ट करे। आपके लहू में इन भाई बहनों को कवर करते हैं, सुरक्षित रखते हैं, जहां जाएं वहां आपकी उपस्थिति हो। धन्यवाद करते प्रभु, सब कुछ आपके हाथों में देते हैं। एक एक प्रार्थना विनतियां Instagram, Facebook, Telegram, text message के थ्रू, फोन कॉल्स, इंस्टाग्राम के थ्रू प्रभु जब तेरे लोगों ने भेजे हैं, खुदा मैं धन्यवाद देती हूँ कि सुबह में तूने उन भाई बहनों की सुधि लेकर उनके जीवनों में कार्य किया, उनके जीवन में आश्चर्य कर्म करना शुरू किया प्रभु, मैं धन्यवाद करती हूँ। और जितनी गवाहियां आई हैं प्रभु ने आशीष दीजिए। मैं दुआ करती हूँ पिता, विशेष रूप से जिन्होंने बोया है उन्हें फलवंत कीजिए प्रभु, कि जब हम तेरे राज्य में बोते हैं प्रभु तो पिता तू बढ़ाता है प्रभु। प्रभु क्योंकि जिस प्रकार हम तुझ में बने हैं तो फलवंत हैं। धन्यवाद पिता, हम सब फलवंत डालियां हैं परमेश्वर। थैंक यू लॉर्ड, क्योंकि तू हमारी दाखलता है। ये बहुत ही आशीषित होने वाली बात है। सुबह में आप आशीषित करें इस वचन के द्वारा। धन्यवाद पिता, सब कुछ आपके हाथों में सौंपते हुए प्रार्थना यीशु के नाम से हम मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।